Hello guys, welcome to my channel clay boy. और आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि वुडन टूल्स और स्टोन टूल्स कैसे बनाते हैं। अगर आपने मेरी पिछली वीडियो नहीं देखी है जिसमें मैंने आपको बताया कि ग्लास और ग्लास में किसी भी टाइप की डाई कैसे लगाए, तो वो भी ज़रूर देख लेना। तो वुडन टूल्स बनाने के लिए हमें सबसे पहले वुड कलेक्ट करनी पड़ती है और आप कमेंट में क्ले बॉय ज़रूर लिख देना ताकि मुझे पता चले कि आप मेरी वीडियो एंड तक देखते हो। तो सबसे पहले वुड कलेक्ट करते हैं। अगर आप beginner हो तो आप ये बात ज़रूर याद रखना कि जब भी आप कोई वर्ल्ड शुरू कर रहे हो तो आप जब भी वुड ब्रेक करोगे तो उसके बाद सबसे पहले आपको टूल्स बनाने होते हैं, क्योंकि टूल्स इसमें सबसे ज़्यादा रिक्वायर होते हैं। क्यों, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। तो बस ये वुड ब्रेक हो गई है, लास्ट थी नहीं, ये लास्ट है। तो जैसी वुड ब्रेक हो जाए तो आपको प्लैंक्स बनाने हैं, तो मैं अभी अभी प्लैंक्स बनाऊंगा। तो बस अब जाना है और प्लैंक्स बनाने हैं, सर्च के ऑप्शन पे जाके प्लैंक्स बना लेने हैं। और प्लैंक्स बनाने के बाद क्राफ्टिंग टेबल की रेसिपी देख के क्राफ्टिंग टेबल बना लेना है। तो यहाँ पे क्राफ्टिंग टेबल की रेसिपी है, तो फोर प्लैंक्स लगते हैं एक क्राफ्टिंग टेबल को बनाने के, तो इससे क्राफ्टिंग टेबल बन जाता है। जब आप क्राफ्टिंग टेबल बना लो तो क्राफ्टिंग टेबल कहीं भी पुट कर दो जहाँ आपका मन हो, और उसके बाद क्राफ्टिंग टेबल में क्लिक करके आपको स्टिक्स की रेसिपीज़ देख लेनी है। और स्टिक्स की रेसिपीज़ देखने के बाद जैसे ही आप स्टिक्स बना लोगे आपकी रेसिपीज़ में ऑप्शंस आ जाएंगे वुडन टूल्स के। तो जितनी स्टिक्स आप बनाओगे और जितने प्लैंक्स आपके पास होंगे आप उतने ज़्यादा टूल्स बना सकते हो। तो यहाँ पे मैंने वुडन स्वॉर्ड बना ली है, वुडन एक्स बना ली है। तो देखो मेरी रेसिपीज से अब बाकी टूल्स हट गए, क्यों? क्योंकि मेरे पास स्टिक्स कम हो गई। तो मुझे दोबारा से स्टिक्स बना लेनी है और मेरे में फिर रेसिपीज़ और आ जाएंगी। तो यहाँ से मैं पिकेक्स बना लूँगा, एक्स बना लूँगा, शॉवल बना लूँगा और हो बना लूँगा। तो ये चारों चीज़ों मैंने ची, चीज़ें मैंने बना लेनी थी, लेकिन हो का रह गया था क्योंकि मेरे पास स्टिक्स फिर से कम हो गई थी। तो अब मैंने हो भी बना ली है। तो इनके अब मैं यूजेस बता देता हूँ कि इनका यूज़ क्या होता है टूल्स का। तो सबसे पहले एक्स का बता देता हूँ। आप सबको तो पता ही होगा कि एक्स से हम ट्री कट करते हैं रियल लाइफ में भी, लेकिन आप अभी बोलोगे कि मैंने तो हाथ से भी पूरा ट्री को हटा दिया था, तो इससे क्या ज़रूरत है? तो इससे ये ज़रूरत है कि आपका टाइम कम वेस्ट होगा। अगर आप वुड से कर रहे हो तो कम टाइम वेस्ट होगा, स्टोन से कर रहे हो तो और कम टाइम वेस्ट होगा, और अगर आप आयरन से कर रहे हो, डायमंड से कर रहे हो तो और कम, मतलब कम कम होता जाएगा टाइम। और इसलिए हमको टूल्स बनाने चाहिए, वो हमें ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं। तो स्वॉर्ड का तो मैं अभी बता नहीं सकता, मेरे को आसपास कोई एनिमल दिखना नहीं दिख नहीं रहा, तो मैं पहले किसी और चीज़ का बता देता हूँ। तो सबसे पहले आपको शॉवल का बता देता हूँ। तो शॉवल से हमारी जो डर्ट होती है वो बहुत जल्दी ब्रेक हो जाती है, और अगर मैं हाथ से करूँ तो ये टाइम ले रहा है, लेकिन शॉवल से टाइम नहीं ले रहा। और जैसे जैसे आप अलग अलग टूल्स बनाओगे, जैसे आयरन, स्टोन, तो वो और कम टाइम लेगा। और शॉवल में तो वुडन शॉवल भी बहुत फास्ट ब्रेक करती है, तो डायमंड जो होगी वो आप खुद सोच सकते हो कि वो कितना फास्ट करती होगी। तो नीचे स्टोन आ चुका है, ये अलग टाइप का स्टोन है। इस वाले स्टोन से हमारे स्टोन टूल नहीं बनते, ये दूसरे टाइप का स्टोन है।
लेकिन मैं आपको दिखा देता हूँ इसको ब्रेक करके, क्योंकि ये भी उसी तरीके से ब्रेक होता है, उतना ही टाइम लेता है। तो इस वाले को मैं हाथ से ब्रेक करके दिखाता हूँ। तो ये देखो ये कितना टाइम ले रहा है। और इसमें एक और चीज़ बता दूँ कि टाइम तो लेगा ही लेगा और आपको ऊपर से मिलेगा भी नहीं इसको तोड़ने के बाद। तो काफ़ी सब हमारे साथ यही होता है, मेरे साथ तो बहुत बार होता था, मैं यही सोचता था कि मैं स्टोन क्यों नहीं तोड़ पा रहा हूँ। मैं एक बार गोल्डन स्वॉर्ड मिली मुझे, मैं सोचा अब तो मैं पक्का स्टोन तोड़ ही लूँगा, लेकिन फिर भी मेरे से स्टोन टूटा नहीं, मेरे को समझ ही नहीं आता था स्टोन टूटता क्यों नहीं है, मेरे को रीज़न पता नहीं था। फिर मैंने वीडियोस देखी तब मेरे को समझ आया। तो यही होता है पिकेक्स का, यही यूज़ होता है ताकि हम स्टोन तोड़ सके। और जैसे जैसे आपके पास अच्छी अच्छी पिकेक्स आएंगी, जैसे आयरन की, डायमंड की, तो उससे और फास्ट होगा। तो मैं इसको क्लोज़ कर देता हूँ ताकि दिखे ना ऐसा कुछ था। तो अरे वाह, शीप भी आ गई। तो मैं आपको स्वॉर्ड का भी दिखाई देता हूँ। तो स्वॉर्ड से अगर मैं इसको दो बार हिट कर रहा हूँ तो ये किल हो जाएगी, लेकिन अगर मैं इसको हाथ से करता तो इसको मेरे को फोर टाइम हिट्स करना होता तब जाकर ये किल होती। तो स्वॉर्ड का ये फ़ायदा है। और जैसे जैसे स्वॉर्ड भी ज़्यादा होगी, स्टोन, आयरन, तो वो कम टाइम लेगी। तो हो का हो का क्या होता है, हो की मैंने एक अलग सी वीडियो बनाई है जिसमें मैंने हो और फार्मिंग की में क्या क्या चीज़ें यूज़ होती हैं वो मैंने बताई है, वो आप ज़रूर देख लेना, उससे आपको बहुत अच्छे से पता चल जाएगा कि हो का यूज़ कैसे होता है। तो आप वो ज़रूर देख लेना वीडियो। तो मैं आपको इसमें अभी डिटेल में नहीं बताऊंगा, ब्रीफली बता देता हूँ। तो मेरे को इसमें यहाँ पर एक सीड मिल गया ग्रास में, ग्रास से सीड मिलता है और हर एक से नहीं मिलता। तो यहाँ पर ऐसे करके पुट करके ग्रो कर देते हैं। मैं आपको अच्छे से नहीं बता रहा हूँ अभी, क्योंकि मैं इसमें आपको सिर्फ टूल्स बनाना सिखा रहा हूँ, ब्रीफ मतलब ज़्यादा डिटेल में नहीं बताऊँगा मैं आपको। तो डिटेल वाली वीडियो मेरी है एक और, आप उसको ज़रूर देख लेना। तो अभी मैं आपको अब स्टोन के टूल्स बना के दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आ गया स्टोन। ये वाला स्टोन ब्रेक करना होता है ताकि आप स्टोन के टूल्स बना सको। जब आप इसे ब्रेक करोगे और जब आप इसे ग्रैब करोगे तब आपको लिखा आएगा कॉपर स्टोन। तो कॉपर स्टोन जब लिखा आएगा तब आपको ये पता चल जाएगा कि इसी वाले स्टोन से टूल्स बनते हैं। और अगर आपको वीडियो में कहीं भी डाउट आया हो तो आप कमेंट में ज़रूर लिखना, मैं नेक्स्ट वीडियो में आपका डाउट ज़रूर क्लियर करूँगा। और अगर आपको Minecraft में कोई अपना ही खुद का डाउट है, जैसे आपको कुछ बनाना नहीं आता है या आप कुछ उसमें कर नहीं पा रहे हो, आपको उसका रीज़न नहीं पता है, तो कमेंट में ज़रूर लिखना, मैं आपको बता दूंगा कि आप वो क्यों नहीं कर पा रहे हो। तो कमेंट में ज़रूर लिख देना। तो आप एटलीस्ट ट्वेंटी तो ब्रेक कर ही लेना। मेरे को ढंग से याद नहीं है कि कम से कम कितने चाहिए होते हैं, पर ट्वेंटी अगर आप कलेक्ट कर लोगे तो आप हर टाइप के टूल बना सकते हो स्टोन के। तो बस अब मैं डर्ट से ऊपर चला जाता हूँ। और मैंने बीच का थोड़ा सा कट कर दिया था, उसमें मैंने चेस्ट बनाई और जितना मैंने वुड का टूल्स बनाए थे वो मैंने चेस्ट में रख दिए और अपना कुछ सामान भी रख दिया। तो वो इसी में पड़ा हुआ है। तो मैं इसमें से स्टिक्स और प्लैंक्स निकाल लेता हूँ। प्लैंक्स क्यों? क्योंकि मेरे पास स्टिक्स इतनी ज़्यादा नहीं है ताकि मैं सारे टूल्स बना सकूँ, तो मैं प्लैंक्स भी निकाल लेता हूँ थोड़े से ताकि मैं स्टिक्स बना सकूँ। तो अब यहाँ, यहाँ पे देखो वुडन स्वॉर्ड भी आ गई, एक्स भी आ गई, पिकेक्स भी आ गई, शॉवल भी आ गई और हो भी आ गई, सबकी रेसिपीज़ आ गई हैं। तो मैं अभी थोड़ी सी स्टिक्स बना लेता हूँ ताकि मेरे को बीच में दोबारा स्टिक्स बनाना ना पड़े। तो यहाँ पे मैंने स्वॉर्ड बना ली, एक्स बना लिया, पिकेक्स बना लिया, शॉवल बना लिया और हो बना ली।
तो इसमें डिफरेंस क्या आता है कि जो अटैक डिफरेंस आता है, जैसे मैं अभी आपको रुक जाओ चेस्ट खोल के दिखाता हूँ। चेस्ट में मेरी वुडन स्वॉर्ड पड़ी हुई है तो बाकी चीज़ें भी निकाल लेता हूँ, बाकी का डिफरेंस भी दिखा देता हूँ। तो शॉवल भी निकाल लिया और ये हो भी निकाल ली। तो डिफरेंस बस इतना होता है, जैसे आप चेक कर लो खुद ही कि जो मेरी वुडन स्वॉर्ड है उसका अटैक होगा फोर और जो ये स्टोन की है इसका होगा फाइव। और जो हमारी एक्स होती है तो जो स्टोन की होती है उसका अटैक होता है फोर और जो वुड की होती है उसका अटैक होता है थ्री। लेकिन एक्स का इतना डिपेंड नहीं करता, एक्स में ये डिफरेंस आता है कि एक्स जो है हमारी वो ज़्यादा चलेगी स्टोन वाली और वो जल्दी ब्रेक करेगी। देखो ये कितना फास्ट ब्रेक कर रही है कंपेयर टू हमारी वुड वाली। तो वुड वाली भी मैं एक बार आपको दिखाता हूँ वो कितना स्लो कर रही है इस वाली से। तो ये ज़्यादा टाइम ले रही है स्टोन वाली से। तो जो हमारा पिकेक्स है, पिकेक्स में भी यही होता है कि स्टोन जल्दी ब्रेक करेगा और ज़्यादा टाइम तक चलेगा। वो में बस इतना डिफरेंस होता है कि हो ज़्यादा टाइम तक चलेगी, उसमें कोई अटैक नहीं होता है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो Like,Share, Subscribe ज़रूर करना। और मैं एम करता हूँ 20 लाइक्स का, जैसे ही 20 लाइक्स हो जाएंगे मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो ज़रूर डालूंगा। तब तक के लिए thanks for watching.